आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आंचल। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। वो खुद हाईकमान, उन्हें मैं क्या बताऊं, पायलट पर ऐसा क्यों बोल गए राजस्थान के मुख्यमंत्री। बगावत, अवहेलना और फिर समझौता, ये रिश्ता क्या कहलाता है। राजस्थान के मुख्यमंत्री गहलोत और पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के मध्य खींचातान के बीच एपिसोड देख चुकी जनता और सियासी माहिरीन दोनों नेताओं के मध्य के रिश्ते को अच्छी तरह से जानने समझते हैं। मगर ऐसे में राजनीति के जादूगर के रूप में लोकप्रिय सीएम अशोक गहलोत का एक ताज़ा बयान चर्चा में है और जानकर इसके अलग-अलग मायने निकल रहे हैं। सीएम गहलोत ने बीते दिनों कहा है कि पायलट हमारी पार्टी के नेता है और तो खुद हाईकमान हो गए हैं। हाई, हाईकमान को कहने की आवश्यकता नहीं होती है। आलाकमान खुद टिकट बांटते हैं तो टिकट बंटवारे में पायलट की भी भूमिका होगी। वो एक मीडिया संस्थान के कार्यक्रम में राजस्थान विधानसभा चुनाव में टिकट बंटवारे पर सचिन पायलट की भूमिका पर अपनी बात रख रहे थे। अशोक कहते हैं कि उनको मैं क्या कहूँ, उनको कहने की जरूरत नहीं है। मैं उन्हें कहने वाला कौन होता हूँ, उन्हें तो कांग्रेस प्रेसिडेंट की ही कह सकते हैं। अशोक ने कहा कि पायलट पहली बार कांग्रेस वर्किंग कमेटी में आए हैं और कांग्रेस वर्किंग कमेटी का मेंबर होना बड़ी बात है। उनके लिए टिकट हाईकमान है ही तय करेगा। अब सबको जो कुछ कहना है आला आलाकमान को ही कहना है। ऐसे में जब राजस्थान विधानसभा चुनाव सिर पर है तो मुख्यमंत्री गहलोत की ये बात उन, उन खाइयों को पाटने की कोशिश के रूप में देखी जा सकती है जो आगामी वक्त में पार्टी को नुकसान कर सकती है। मगर इस बयान के कहीं ना कहीं तंज भी नजर आते हैं। अब ये कटाक्ष या सीधी सरल बात, ये सियासी विशेषज्ञों के लिए चर्चा का विषय जरूर है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। चुनाव से पहले सीएम गहलोत ने चला बड़ा दाव, कांग्रेस को होगा बड़ा फायदा। खबर है कि बिहार की तरफ अब राजस्थान में भी जातिगत जनगणना होगी। चुनाव से पहले सीएम गहलोत का यह फैसला एक बड़ा दाव माना जा रहा है, जिससे बीजेपी को भारी नुकसान हो सकता है। सीएम गहलोत ने कहा है कि राजस्थान सरकार भी बिहार की तरह जनहित में जातिगत जनगणना करवाएगी और उनके बाद राहुल गांधी की बार-बार कह रही जाति जिसकी जो जनगणना उसकी भागीदारी इत-, उतनी ही होनी चाहिए, इस कंसेप्ट को आगे बढ़ाएंगे। आपको बता दें कि राजस्थान में विधानसभा इलेक्शन नजदीक है, मगर रणनीति को लेकर कांग्रेस और बीजेपी की तोड़ मेहनत कर रही है। सभी सियासी पार्टियां अपनी शतरंजी चाल चलने के लिए हर मोहरे का इस्तेमाल कर रहे हैं। कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी इस बार कांटे की टक्कर नजर देते नजर आएंगे। वैसे भी यहाँ पर पाँच साल में सत्ता परिवर्तन का रिवाज है, मगर क्या जादूगर कहलाने वाले सीएम अशोक गहलोत अपना जादू चलाकर इस परंपरा को बदल पाएंगे? ये एक बड़ी सवाल है।
आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। स्वामीनाथन ने वैज्ञानिक ज्ञान उसके व्यवहारिक अनुप्रयोग के बीच अंतर कम किया। वे सच्चे किसान वैज्ञानिक थे। पीएम। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरित क्रांति के अग्रदूत एम एस स्वामीनाथन, जिसका हाल ही में निधन हो गया है, वो प्रयोगशालाओं के बाहर खेतों में उनके काम के प्रभाव के लिए एक सच्चे किसान वैज्ञानिक के रूप में वर्णित किए गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि प्रसिद्ध कृषि विज्ञानी के वैज्ञानिक ज्ञान और उनके व्यवहारिक अनुप्रयोग के बीच अंतर को कम किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरित क्रांति के अग्रदूत एम एस स्वामीनाथन, जिसका हाल ही में निधन हो गया है, को प्रयोगशालाओं के बाहर खेतों में उनका काम के प्रभाव के लिए एक सच्चे किसान वैज्ञानिक के रूप में वर्णित किया गया है। शनिवार को कई अखबारों में छपी श्रद्धांजलि को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि प्रसिद्ध कृषि विज्ञानी ने वैज्ञानिक ज्ञान और उनके व्यवहारिक अनुप्रयोग के बीच अंतर को कम किया है। वे एक सच्चे किसान वैज्ञानिक थे। पीएम मोदी उन्हें कह-, उन्होंने कहा कि बहुत से लोग उन्हें कृषि वैज्ञानिक कहते हैं, लेकिन मेरा हमेशा से ये मानना है कि वह इससे और भी अधिक थे। वे सच्चे किसान वैज्ञानिक थे। उनके दिल में एक किसान था। स्वामीनाथन को श्रद्धांजलि देने के लिए प्रसिद्ध तमिल पुस्तक कुराल का हवाला देते हुए मोदी ने कहा है कि वहाँ लिखा है, यदि योजना बनाने वाले में ढूंढता है तो वे जिस तरह से चाहता है उसे हासिल कर लेता है। यह एक ऐसा दिग्गज व्यक्ति था जिसके अपने जीवन में ही निर्णय ले लिया था कि वह कृषि को मजबूत करना चाहता है और किसानी की सेवा करना चाहता है। मोदी ने कहा कि किताब में किसानों को दुनिया को एक सूत्र में बांधने वाली दूरी के रूप में वर्णित किया गया है, क्योंकि किसान ही है जो सभी को बता बनाए रखते हैं और स्वामीनाथन इस सिद्धांत को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। उनके दृष्टिकोण की सराहना करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि दुनिया आज बाजरा को लेकर सुपर फूड के रूप में बात कर रही है, लेकिन उन्होंने 1990 के दशक में बाजरा के बारे में चर्चा को प्रोत्साहित किया और टिकाऊ खेती की आवश्यकता और मानव उन्नति और पारिस्थितिक स्थिरता के बीच नाजुक संतुलन पर जोर दिया है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टालिंक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.